हलो फ्रेंट्स वेलकम्टो वीडियोज.com फ्रेंट्स आज का मैच आज का जो इंडिया वरिस इंगलेंड था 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 फॉर्ट डे में खेल खतम हो गया और इंडिया ने फिर से दरज अचिल किया जीत हसिल किया मौहाली की टेस्ट में दोस्तों ऐसा कि मैं पहले बोला था उसके बाद कोई भी टेस्ट मौहाली में इंडिया नहीं हरा था तो दस्तों आए चलते हैं आज का जो मैच का हाइलाइट्स है जो स्टैडिस्टिक्स है जो रेकॉर्स है मैं आपको बता जाता हूं देखिए मोस्ट 50 प्लास स्कोर इन एयर फॉर इंगलेंड तो इंगल 15 एक्सो प्लास स्कोर है 8 50 है और 11 50 प्लास स्कोर है तो आए चलते हैं नेश्ट्स रेकॉर्ड के बारे में आफास्ट जिरो नंबर अफ टाइम्स थ्री बैसमेन इन नंबर अट नंबर सेवन और लॉर गट 50 प्लास स्कोर इन टेस्ट इनिंग्स फर इंडिया बिफोर दिस अश्वीन जादेजा और जादव फिफ्टी इन इनिंग्स तो दोस्तो मैं आपको बता दू कि आज का जो यह जो खेल था यह जो थाट टेस्ट था इसमें एकदम पहला जब पुड़ा इंडिया का पुड़ा जो बैस्मेन था पुड़ा आउट होने के बाद अब देख सक के बाद देखिए रविचंजन वश्वीन यह 72 जादेजा 90 और जयन जदव 55 तो यह था 7, 8, 9 नमबर बला जो बैस्मेन है इंडिया का यह पहले बर हुआ है कि 7, 8, 9 नमबर बला बैस्मेन 50 प्लास स्कोर किया है तो जादेजा के बेस अगर बात करें इस टेस्ट में इस टे इस टेस्ट में 90 रांस के जादेजा तो यह है इस इनका हाइस्ट कोर इन टेस्ट तो 500 रांस एंड फिप्टी विकेट के बात करें आगा जोस्तो एक एक यह में तो रविचंद्रन अश्वीन ने के बराबर हो गया है तो इनका जो रेकॉर्ड है का 545 रांस एक एक यह में और बैटिंग अबरेज देख सकते हैं 45.41 विकेट लिया है 59 और बोलिंग अबरेज है 22.83 और यह है 2016 तो यहां पर आप देख सकते हैं जनसान बेटरी अंडु फिलिंटाव शन पलग कपिल देब बोथाम यान बोथाम कपिल देब और यान बोथाम तो यह रहने का यह सीरीज में पूर फर्पानमें था 12.6 रहने का बैटिंग अबरेज था इन इस सीरीज और यह मेड जस्ट शिक्टी त्री रान्स इन फाइव इनिंग वी था हाइस्ट आप 26 तो फोर्थ इनिंग में तो रहने को टेस्ट रहने को बैटिंग नहीं दिया गया है पहले पुजारा आया उसके बाद कोहली आया रहने का बैटिंग नहीं मिला तो नेक्स्ट पुजारा स् प्रोफिलिक प्रोलिफिक यार तो 7th 50 प्लस score for पुजारा in 2016 in 13 innings his most by in any year he has made scores of 124, 18, 119 and 1 before these innings in this series तो पुजारा का बहुत अच्छ यार चल रहा है परफॉमेंच यार बहुत अच्छ चल रहा है तो next no tripling matter 2001 last time a visiting team recovered from 4400 to post a total higher than England's 283 in a test in India that was Australia who made 349 from 98 for 4 तो 98 for 4 से Australia ने 349 तक किया था score उसके बाद England ने यही first time किया 100 के नीचे उनका 4 wicket गिर गया था first innings में उसके बाद भी England ने 283 runs का performance दिया next record के बाद करिया का दोस्तों Bear Sto's bumper year तो 10 number of 50 plus score for Bear Sto at number 5 or lower in 2016 only two other sportsmen have managed this in a year Matthews 14 and Chandrapal Chandrapal West Indies का यहा है only two sorry 2002 में and Matthews 2014 में next counter attack 44 runs Bear Sto's and Stoks added in 10 hours after lunch England were on 92 for 4 in 29 hours at lunch तो first innings का बात करें तो England ने 92 for 4 था lunch के बाद उसके बाद counter attack करके 44 runs add किया था Bear Sto and Stoks ने सफल at number 4 six number of batsman tried at number 4 by England in the states in test this year most by any team मुईनाईली के इन at number 4 in this innings कुक of 9 lives two number of times कुक has already two number of times कुक has already been dropped in this innings by Jadja in the third hour a spin in the 11th hour both chances of Sami balling जैसे की दोस्ता आप देख सकते हैं इंडिया ने मुहाली में एकी test match हरा था West Indies के versus में उसके बाद कोई भी match नहीं हरा है खाली 6 match जिता है और 5 match ड्राव हुआ था और आज का भी match जो था England के versus वो भी match जित गया है तो दोस्तो यह जो था England का score का बात कर ले England 283 and 236 all out and India first inning 407 and 104 for 2 and India won by 8 wickets तो यह था test number 2238 2016 for 17 session का third test था and यह match कला गया था Punjab Cricket Association IS Bindra Stadium Mohali Chandigarh में और यह test match खाली चार दिन में लिप्टा गया 26, 27, 28 and 29 एक टाइम पे मुझा लग रहा था कि England जब 283 का first score किया था साइध मुझे लग रहा था कि 500 तक लेके जाएगा नहीं तो एक minimum 400 तक लेके जाएगा उसके बाद इंडिया का बात करे हो सकता था कि इंडिया 500 का something कुछ lead देगा मगर ओ भी नहीं हुआ उसके बाद England का जो second innings का score था ओ भी बहुत कम में गया उसके बाद एक टाइम पर मुझे नहीं लग रहा था कि 4 चार दिन में खेला निप्टे जाएगा मगर जब इंडिया ने full out all out हो गया सेटेनिंग में खाली 103 एक सो तीन रन का जो मतलब लक्स दिया था उसके चलते मुझे लग गया था कि एकदम आज ही का दिन यानि एक 10 या 15 और रहते हुए इंडिया ने जित हासिल कर देगा तो देख लेते हैं तो इंगलेंड का फास्ट इनिंग सा स्कोर आप देख सकते हैं कुक 27, हमीद 9, रूट 15, मुही नाली 16, बेर स्टो खाली अंली दोस्तो ये बेर स्टो ने 89 का स्कोर किया उसके बाद बातलर का 43 का स्कोर है उसके बाद का कोई भी बैसमन जो नहीं है कि 30 क गाखराब पर कर सके तो फाल अब विकेट के बात कर लें दोस्तो फास्ट इनिंग का देख सकते हैं 1 for 32, 2 for 51, 3 for 51, 4 for 87, 5 for 144, 6 for 213, 7 for 258 and 8 for 266 and 9 for 268 and also 10 for 283 तो फास्ट इनिंग का बॉलिंग का अगर बात करें मुहम्मद सामी ने तीन उएक लिया उमेश जादम ने दो विकेट जायन जादम ने दो विकेट रभी चंधान वश्विन ने एक विकेट and ज्यादे जाने रबिन्द जाजाने दो विकेट फ्स्तो इंडिया का फास्ट परफर्मिंस दिया है एक इनिंग्स एक टेस्ट में खाली 12 रान एंड लास्ट में जो सेकें इनिंग्स का बात करे तो जीरो रान में आउट होए गया उसके बाद पर्ति पर्ति ने थोड़ा कुछ ट्राई किया बहुत साल एक आट साल के बाद उन्होंने टेस्ट में वापस किया उसके बाद थोड़ा कुछ ट्राई तो किया हलाकि बहुत सारे दो तीन कैचेस भी छोड़ दिया था मंगर क्या कर सकते है बहुत दिन के बाद बाद बापस आया उसके बाद फास्ट इनिंग में 42 और सेकें इनिंग से बाद में नेक्स करता हूँ उसमें ही बहुत बोर रान में रान आउट हो गया उसके बाद अश्विन की इसके बात का अगर बात करता हूँ तो एकदम टेल एंडर में बहुत सारे अच्छा बैटिंग किया उसके बाद इंडिया को एक अच्छा मतलब 4-1-7 तक आखरा तक पहुच लिया देखिए ये रभी चंदन अश बिच्विन 72 का और जादेजाने इनका नीजी स्कोर जो था पहले इसका 68 था उसको पार करके 90 तक पहुच लिया और जायन जादम ने 55